Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है find the cost price when selling price is equals to 924 rupees and gain is equals to 10%। सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, फाइंड। क्या फाइंड करना है अपन को, CP की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, मतलब जो कॉस्ट प्राइस है उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। और यहाँ पे क्या क्या डेटा दे रखा है, when S P is equals to 924, मतलब जो सेलिंग प्राइस है यहाँ पे अपन को बेसिकली डेटा दे रखा है selling price is equals to 924 और यहाँ पे Gain%ेन कितनी दे रखी है, 10% दे रखी है। ठीक है, मैं एक बार आंसर में लिखता हूँ। अपन को basically cost price find out करना है और यहाँ पे क्या बोला है, क्या दे रखा है, सेलिंग प्राइस की वैल्यू कितनी दे रखी है, रुपीज़ 924 दे रखी है। और यहाँ पे क्या दे रखा है, Gain%, है ना। तो Gain% कितना दे रखा है, 10% अपन को दे रखा है। अपन को सारा डेटा दे रखा है, बस अपन को फॉर्मूला में सब्स्टिट्यूट करना है और अपन को आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो फॉर्मूला लिखता हूँ मैं, अपना हो जाएगा selling price is equals to, uh, cost price into 100। अब जो कि ये Gain% है तो इसलिए मैं यहाँ पे प्लस लिख रहा हूँ, प्लस Gain%। अगर ये लॉस परसेंट होता तो यहाँ पे आ जाता माइनस लॉस परसेंट। ठीक है, तो cost price, cost price into 100 plus gain percent divided by 100। ठीक है, तो अपन को सारा डेटा पता है, सब्स्टिट्यूट करते हैं अपन को अपना आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट करना है तो कॉस्ट प्राइस का अपन यहाँ पे एज it is लिख लेंगे और सेलिंग प्राइस कितना दे रखा है, 924 दे रखा है। ठीक है, is equals to 100 plus gain percent कितनी दे रखी है अपनी, अब बेसिकली दे रखी है 10। ठीक है, डिवाइडेड बाय 100 हो जाएगा। ओके, चलो इसको अपन फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं। तो ये हो जाएगा, ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा 924 into 100 is equals to cost price into 100 plus 10, ऊपर का एज इट इज़ आ जाएगा। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करते हैं, कैसे होगा, 924 double zero as it is आ जाएंगे is equals to cost price into 100 plus 10 कितना होगा, 110। ठीक है, देयरफॉर अपन करते हैं cost price is equals to अपन को ये, ये आ जाएगा न्यूमरेटर में 92,400 डिवाइड बाय 110। क्या मिला, 92,400 डिवाइड बाय 110 मिला। तो ये कि, कितनी बार जाएगा, ये बेसिकली हो जाएगा 110 वन ज़ा 110, 110 एट फोर्टी ज़ा 92,400। ठीक है, तो अपन को कॉस्ट प्राइस की वैल्यू क्या मिली है, therefore cost price is equals to rupees 840। ठीक है, so this is your answer.